यार बॉलीवुड का नया सक्सेस फॉर्मूला बन चुका है क्लैश। भले ही दूसरी फिल्म पिट जाए, लेकिन एक ना एक तो ऐसा कांड करती है जिससे बॉक्स ऑफिस हिल सा जाता है। एनिमल वर्सेस सैम बहादुर पकड़ लो, ओएमजी वर्सेस गदर टू देख लो, और इस साल तो हद पार तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, स्त्री वर्सेस वेदा वर्सेस अक्षय कुमार। ऊपर वाले तीनों क्लैशेस में एनिमल, गदर टू और स्त्री टू, इन सब ने इतिहास रच दिया। बॉक्स ऑफिस पे सालों साल इनके रिकॉर्ड्स तोड़े नहीं टूटेंगे। और कमाल की बात देखिए, अभी 2024 में बॉलीवुड वाले 2026 के क्लैश की तैयारी कर रहे हैं, वो भी ऐसा वैसा नहीं, सीधा वर्ल्ड वॉर थ्री की प्लानिंग। एक नाम जो हमेशा उस वक्त आता है जब बॉलीवुड को बचाने की जरूरत सबसे ज्यादा है, बादशाह shahrukh khan फिर से तैयारी कर रहे हैं अपने सेकंड कमबैक की। इस बार तो फिल्म के नाम में ही king है, तो बॉक्स ऑफिस पे ये फिल्म क्या-क्या कर सकती है वो शायद सबकी सोच से परे है। डॉन फ्रेंचाइज फरहान अख्तर ने इनसे छीन के लाइफ की सबसे बड़ी मिस्टेक की थी और उसी का बदला लेने king में shahrukh khan एक अंडरवर्ल्ड डॉन बन के वापस आएंगे। वैसे फटाफट से बता दूं, king एक्चुअली में सुहाना की फिल्म थी और एस आर के का कैमियो होने वाला था, लेकिन सब्जेक्ट इतना जबरदस्त निकला कि फिल्म को एस आर के ने अपनी फिल्म बना लिया। इन शॉर्ट, जवान में जो मासी अवतार आपने देखा था वो king के सामने छोटा बेटा था और बेटी को बचाने इस बार एस आर के कर देंगे एक्शन की सारी लिमिट्स को पार। और इस बार तो मामला पर्सनल भी है, क्योंकि स्त्री टू की सक्सेस ने पहले पठान को पीछे कर दिया, अब बारी जवान की है नंबर वन से सीधा नंबर टू पे खिसक जाने की। माने बॉलीवुड की नई क्वीन को ये बताने की राजा सिर्फ एक होता है, shahrukh khan को जल्दी से वापस आना पड़ेगा और बॉक्स ऑफिस को उसकी औकात दिखाना पड़ेगा। फिल्म की शूटिंग अपडेट आई है जिसके अकॉर्डिंग जनवरी में इसकी तैयारी शुरू हो जाएंगी और अगस्त सितंबर तक फिल्म का काम फिनिश कर लिया जाएगा। इसीलिए फिलहाल king की रिलीज डेट को ईद 2026 माने 19-20 मार्च के आसपास फाइनल किया गया है। इन शॉर्ट, टाइगर के फेस्टिवल पे पठान बॉक्स ऑफिस की दिवाली मनाएगा। अच्छा हाँ, वैसे king के तुरंत बाद shahrukh khan पठान टू की तैयारी शुरू कर देंगे। ये बंदा रुकने वाला नहीं है, एक से लेकर सौ तक सारे रिकॉर्ड्स अपने नाम लिखना है। पठान टू स्पाई यूनिवर्स की बहुत इंपॉर्टेंट फिल्म होगी, क्योंकि पहली बार एक स्क्रीन पे एस आर के, सलमान, ऋतिक साथ आ सकते हैं, बाकी दीपिका कैटरीना एकदम फ्री। लेकिन एक बंदा है जो हमेशा एस आर के के स्टारडम से भिड़ने को तैयार रहता है। वैसे तो लोग इनको बॉलीवुड का लास्ट स्टार बोलते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये तो बस शुरुआत है। द एनिमल ranbir kapoor, इनकी एक्टिंग स्किल्स पे किसी को शक नहीं था, लेकिन बॉक्स ऑफिस पे रिस्पेक्ट मिला संदीप वांगा की मोस्ट वायलेंट फिल्म के बाद। shahrukh khan vs Ranbir Kapoor, ये वो राइवलरी है जो कभी सामने से खुले में आपको नहीं दिखेगी, बट सोशल मीडिया पे फैंस के बीच में वर्ल्ड वॉर से कम नहीं होगी। बस यही तो नाम है फिल्म का, love and war, जिसमें इतने कमाल के एक्टर्स साथ आएंगे कि पूरा बॉलीवुड भी सामने खड़ा हो जाए तो छोटा लगने लग जाए। ranbir kapoor vs vicky kaushal, ये सिर्फ सोच के ही दिमाग में रोंगटे खड़े हो जाते हैं। एक शेर तो दूसरा सवा शेर, और कौन वाला कौन है कोई नहीं बता सकता। और ये दोनों जिसके लिए लड़ेंगे, भिड़ेंगे, मर मिटेंगे, वो है alia bhatt. माने दो स्टार्स के सामने lady superstar, boss box office पे धमाका कंफर्म है। अगर इतने से भी पेट नहीं भरता आपका तो फिल्म में थोड़ी सी कंट्रोवर्सी डाल देते हैं। कंट्रोवर्सी का दूसरा नाम ही है sanjay leela bhansali, जो ये फिल्म डायरेक्ट करेंगे। हैवी बजट पे चलने वाली बहुत लंबी लेकिन कमाल की फिल्म बनेगी। जितने तगड़े एक्टर्स हैं उससे ज्यादा तगड़ा सब्जेक्ट है, रोमांस लेकिन एक्शन, मास एक्शन के साथ। रणबीर वर्सेस शाहिद का फेस ऑफ याद है पद्मावत में, उसको सौ या फिर हजार से मल्टीप्लाई कर दो, इतने बड़े स्केल पे बनने वाला बॉलीवुड का टॉप सिनेमा होगा।
अब अगर मैं आपसे पूछूं king versus love and war कौन सी फिल्म पिटेगी कौन सी चलेगी, आप बोलोगे दोनों चलेंगी ना यार, हंड्रेड परसेंट बॉक्स ऑफिस पे कमाई गारंटीड है। बस यही तो ट्विस्ट आया है, ये दोनों एक दूसरे के आमने सामने आके खड़ी हो गई हैं। Shahrukh Khan versus Ranbir Kapoor clash is hundred percent on sir जी। ये लोग भी बीस मार्च दो हज़ार छब्बीस को अपनी रिलीज डेट अनाउंस कर दिए हैं। फिलहाल फिलहाल इसलिए बोला क्योंकि आजकल कोई भी फिल्म अपने ओरिजिनल टाइम पे आती कहाँ है। लेकिन जैसे भूल भुलैया थ्री वर्सेस सिंघम थ्री वाला क्लैश है जिसमें दोनों फिल्मों के मेकर्स पीछे हटने को रेडी ही नहीं है, बात ईगो पे आ गई है। ठीक वैसे ही king versus love and war का मामला मुझे थोड़ा पर्सनल सा लग रहा है। shahrukh khan विद आलिया, इनको करनी थी इंशाअल्लाह भंसाली सर के साथ। वो फिल्म क्यों नहीं बनी ये एक सीक्रेट है, लेकिन कुछ ना कुछ तो बदल गया था जिसकी वजह से एस आर के की कमबैक का रास्ता रोकने भंसाली सर ने वॉर छेड़ दिया है। मुद्दे की बात, मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि ये दोनों मूवीज की सेम रिलीज डेट अभी से अनाउंस करना सिर्फ हाइप बनाने की निंजा टेक्निक हो सकती है। 99.99% चांसेस बनते हैं कि ranbir kapoor की फिल्म आगे पीछे सरक जाएगी, जबकि सबको ईदी देने की जिम्मेदारी सिर्फ पठान के कंधों पे आएगी। वैसे इन दोनों की लड़ाई में अवतार का फायदा हो गया है। अगले साल क्रिसमस से love & war हट गई, माने अवतार को कमाई करने की पूरी छूट मिल गई। सच सच बताना, इन दोनों फिल्मों में से पर्सनली आप किसके लिए ज्यादा एक्साइटेड हो? क्लैश हुआ तो कौन पिटेगा और कौन बचेगा, या फिर दोनों का भौकाल मचेगा? बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.